जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप बच्चों? आज हम आपके लिए Green Chemistry से अगला टॉपिक लेके आए हैं जिसका नाम है green solvents. तो आइए जानते हैं क्या होते हैं green solvents. Solvents are frequently needed in different reactions as auxiliary substances or solvents providing medium. Different chemical reactions के अंदर सॉल्वेंट रिएक्शन मीडियम प्रोवाइड करते हैं और इसी के साथ साथ रिएक्शन के बाद जो आपको प्रोडक्ट मिलते हैं उनको आइसोलेट करने के लिए, उनको प्योरीफाई करने के लिए भी solvent as a auxiliary substance use होते हैं। Chemicals and related industries use different organic solvents, polyhalogenated solvents, petroleum ethers and aromatic solvents. Different chemicals industry या फिर उनसे जुड़ी हुई अलग-अलग जो इंडस्ट्रीज हैं उन सब इंडस्ट्री के अंदर अलग-अलग organic solvents जैसे N N dimethyl formamide, N N dimethyl acetamide, acetone, dimethyl sulphoxide, polyhalogenated solvents जैसे कि हमारा डाइक्लोरोमीथेन, ट्राइक्लोरोमीथेन जिसको हम लोग क्लोरोफॉर्म बोलते हैं, कार्बन टेट्राक्लोराइड, पेट्रोलियम ईथर्स और बहुत सारे एरोमेटिक सॉल्वेंट्स जैसे कि बेंजीन, टोलिन, जाइलिन। ये हमारे वो सॉल्वेंट हैं जो आजकल अलग-अलग केमिकल इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा मात्रा में यूज किए जाते हैं। क्लियर है आपको? Use of such volatile organic solvents, VOCs, petroleum solvents is toxic and hazardous to workers and society in different aspects as many of them are near to ban in future. बच्चों, ये जो हमारे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट हम लोगों ने यूज किए हैं, इनकी जो नेचर होती है वो वोलेटाइल होती है, इसलिए इनको शॉर्ट में वॉक्स बोला जाता है। वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को या फिर सॉल्वेंट को हम लोग शॉर्ट में कॉमनली वॉक्स बोलते हैं। क्लियर हो गया ना आपको? वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स या सॉल्वेंट्स को वॉक्स कहा जाता है। इसके अलावा डिफरेंट पेट्रोलियम सॉल्वेंट होते हैं, ये जो होते हैं ये टॉक्सिक होते हैं, जहरीले होते हैं और बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं उन वर्कर के लिए जो इन सॉल्वेंट के साथ में काम करते हैं। और अगर कोई मिस हैपनिंग हो जाए और ये सॉल्वेंट एक्सपोज हो जाते हैं सराउंडिंग के लिए, तो ये सोसाइटी के अंदर रहने वाले लोगों के इस हेल्थ के लिए भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। और शायद आपको पता हो या ना पता हो, लेकिन जानना जरूरी है कि ऐसे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट या फिर पॉलीहेलोजिनेटेड सॉल्वेंट जो है हमारे, इनमें से बहुत सारे बैन हो चुके हैं और काफी फ्यूचर के अंदर बैन होने वाले हैं। क्लियर हुआ आपको?
देखिए बच्चों, यहाँ पर एक सॉल्वेंट सिलेक्शन गाइड दी हुई है from green chemistry. Green chemistry के अकॉर्डिंग जितने भी सॉल्वेंट इंडस्ट्री में यूज होते हैं, लेबोरेटरी में यूज होते हैं, उनको यहाँ टेबुलाइज किया हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे सॉल्वेंट्स के लिए तीन कॉलम मेंटेन किए हुए हैं, तीनों कलरफुल हैं। रेड कॉलम में जो सॉल्वेंट दिए हैं वो हैजर्डस हैं, टॉक्सिक हैं, उनको यूज नहीं करना है, उनको यूज करा जाएगा तो वो सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा, सोसाइटी के लिए अच्छा नहीं होगा। रीजनेबल येलो कलर जो सॉल्वेंट दिखाए हुए हैं उनको आप यूज कर सकते हैं, लेकिन वो टॉक्सिक तो हैं, हैजर्डस तो हैं, लेकिन लेस टॉक्सिक हैं, उनको आप यूज कर सकते हैं जब उनकी बहुत जरूरत हो। और जो बेस्ट चॉइस है एज पर Green Chemistry की, भाई आप इनको इजीली फ्रिक्वेंटली यूज कर सकते हैं, इनसे कोई सोसाइटी को, हेल्थ को नुकसान नहीं होगा, ये जहरीले या खतरनाक नहीं है, वो कहलाते हैं green solvents. और आप देख सकते हैं यहाँ पे green solvents में सबसे टॉप पे रखा हुआ है वाटर को, क्योंकि आप जानते हैं वाटर जो है वो किसी को भी किसी भी तरीके से नुकसान नहीं पहुंचाता है। क्लियर हुआ आपको?
अब लेते हैं ऑप्शंस और अल्टरनेटिव्स ऑफ organic solvents. वो कौन सी चीजें हैं जो हम लोग रिएक्शंस के अंदर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट की जगह यूज कर सकते हैं अपनी रिएक्शन को पूरा करने के लिए, आइए इनको जान लेते हैं। पहला तरीका रहेगा कि जो आपका प्रोसेस है, जो आपकी रिएक्शन है, उसके अंदर सॉल्वेंट कम से कम यूज हो या फिर बिल्कुल भी यूज ना हो। क्लियर है? तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दूसरा ऑप्शन हो सकता है कि आप रिएक्शन के अंदर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट की जगह वाटर यूज करें। सर ये कैसे पॉसिबल है? तो सर ऐसा हम लोग करके देख सकते हैं। फेस ट्रांसफर कैटालिस्ट होते हैं जिनकी हेल्प से आप वाटर के अंदर भी ऑर्गेनिक रिएक्शन करा सकते हैं, पीटीसी बोलते हैं उनको। क्लियर हुआ आपको? ऑफ सुपर क्रिटिकल फ्लूइड्स। बच्चों आजकल इंडस्ट्री के अंदर ये वाला मेथड काफी पॉपुलर हो रहा है। वहां पर carbon dioxide, liquid carbon dioxide को यूज किया जाता है एज ए सॉल्वेंट, और तब इसको लिक्विड CO2 को बोलते हैं सुपर क्रिटिकल फ्लूइड्स। क्लियर हुआ आपको? और लास्ट है हमारा जी यूज ऑफ आयनिक लिक्विड्स। आ ये कुछ आयनिक लिक्विड भी होते हैं बच्चों जो सॉल्वेंट की जगह, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट की जगह आप लोग यूज कर सकते हैं। Green chemistry is focused on minimizing of wastage, costing of process, social risk and safety issues. किसी भी रिएक्शन के अंदर वेस्ट प्रोडक्ट का कम बनना, किसी भी रिएक्शन या प्रोसेस का सस्ते से सस्ता होना, उसकी लागत का कम होना, सोसाइटी के अंदर रहने वाले लोग जो रहे वो सेफ रहे, उनकी हेल्थ को कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना हो या फिर कोई एक्सीडेंट भी ना हो। क्लियर है? तो ये सारे जो मेन मेन यहाँ फीचर लिखे हैं ये सब Green Chemistry का एक टारगेट होता है किसी भी केमिकल रिएक्शन या प्रोसेस को पूरा करने से पहले। ये आप जानते हैं, हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन इन सारे इश्यूज के लिए खतरा बन जाता है हमारे सॉल्वेंट्स, organic solvents. वो हमारे organic solvents होते हैं वो इन Green Chemistry के सारे फीचर्स को पूरा करने में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। यानी कि जो
हमारी हर्डल करने वाली चीजें हैं, उनमें से एक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट मेन है। क्लियर? आइए देखते हैं कैसे। Chemists and medicinal scientists can reduce health risk to human beings by adopting green chemistry into two ways. Different chemist और मेडिसिन बनाने वाले मेडिसिनल जो साइंटिस्ट होते हैं वो लोगों के हेल्थ पे होने वाले जो इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उन सबको दूर कर सकते हैं Green Chemistry को दो तरीके से यूज करके। आइए जानते हैं कैसे। पहला रहेगा सॉल्वेंट लेस रिएक्शंस, दूसरा रहेगा use of green solvents. In this approach reactions are carried out by using lesser amount of solvents and reinforce to develop methods having no solvents. Example microwave, solid state grinding, gaseous phases etcetera. ऐसी बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं बच्चों जो सॉल्वेंट में करना मजबूरी बन जाती है। तो यहाँ पे सॉल्वेंट लेस रिएक्शंस में आपको यही ध्यान रखना है कि अगर रिएक्शन को सॉल्वेंट में ही पूरा करना है तो वहां पे सॉल्वेंट का यूज आपको कम से कम करना है। अगर ज्यादा अमाउंट है, जितनी आप कम कर सकते हैं उतनी अमाउंट कम लीजिए, या फिर हो सके तो ऐसे मेथड डेवलप करने पर जोर दीजिए जहां पे सॉल्वेंट का यूज ना हो। बच्चों सॉल्वेंट लेस रिएक्शन को पूरा करने के लिए कुछ एग्जाम्पल हैं, कुछ तरीके हैं जिनमें microwave, solid state, grinding, gaseous phase, आजकल ये मेथड यूज किए जाते हैं। अब लेते हैं दूसरा method, use of green solvents. These solvents are environmental friendly as they are derived from agricultural crops. बच्चों ग्रीन सॉल्वेंट जो होते हैं वो इको फ्रेंडली होते हैं, एनवायरमेंट को डैमेज नहीं करते हैं, और ये एग्रीकल्चर क्रॉप से जो हमारी फसलें होती हैं, जैसे गन्ना हो गया हमारा, गेहूं हो गया, हमारे आलू हो गए, ऐसी क्रॉप से हम लोग इनको डेवलप करते हैं। एग्जाम्पल रहेंगे alcohol, ethyl lactate, glycerol, water, super critical fluids, ionic liquids etcetera. बच्चों ये दो मेथड हैं जो Green Chemistry के प्रिंसिपल्स को पूरा करने में हेल्प करते हैं। पहला है हमारा सॉल्वेंट लेस रिएक्शन और दूसरा है हमारा use of green solvent. Green solvent आजकल एक नीड बन गया है और डिफरेंट कंट्रीज में जो डेवलप्ड कंट्रीज है वहां पे ग्रीन सॉल्वेंट को यूज करने पर ही जोर दिया जा रहा है। वहां पे इंडस्ट्रीज के अंदर जो ट्रेडिशनल हमारे सॉल्वेंट्स हैं, जैसे हमारे organic solvents हो गए, पॉली हेलोजिनेटेड सॉल्वेंट हो गए या फिर इथर्स हो गए, उनको डिस्कार्ड किया जा रहा है। उन मेथड में उनकी जगह ग्रीन सॉल्वेंट को यूज किया जा रहा है। एग्जाम्पल आपने देख ही लिया है। आइए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। आइए अब लेते हैं फीचर्स और conditions of green solvents. Green solvent के अंदर क्या विशेषताएं होनी चाहिए, क्या खूबियां होनी चाहिए या फिर वो कैसा होना चाहिए।
First, they should be recyclable and biodegradable. बच्चों जो हमारे ग्रीन सॉल्वेंट हैं वो रिसाइक्लेबल होने चाहिए कि वो बार बार आपको इजीली क्रॉप से, एग्रीकल्चरल क्रॉप से मिलते रहें, फसलों से इजीली मिलते रहें। और दूसरा वो बायोडिग्रेडेबल होने चाहिए, यानी कि रिएक्शन या प्रोसेस पूरा होने के बाद अगर आपका सॉल्वेंट एनवायरमेंट के कॉन्टेक्ट में आ जाता है, रिवर में चला जाता है, अर्थ के अंदर चला जाता है, तो वहां पे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो इजीली उस सॉल्वेंट को डिग्रेड कर सकें। क्लियर है? और जब वो डिग्रेड हो जाएगा तो वो एनवायरमेंट को डैमेज नहीं करेगा। They should be non halogenated, non flammable, non toxic in uses. जो हमारे ग्रीन सॉल्वेंट है बच्चों, उनके अंदर हेलोजन एटम नहीं होना चाहिए, वो जो है हमारे आग पकड़ने वाले भी नहीं होने चाहिए और वो नॉन टॉक्सिक होने चाहिए। एक्चुअल में होता क्या है जी, जो हमारे ट्रेडिशनल सॉल्वेंट है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, वो वोलेटाइल इन नेचर होते हैं। आपको बता दें उनको वॉक्स भी बोलते हैं। वोलेटाइल होने की वजह से वो वेपर में जल्दी और इजीली कन्वर्ट होते हैं, वेपर में कन्वर्ट होते हैं और वो हाईली फ्लेमेबल होते हैं, बहुत जल्दी आग पकड़ते हैं, यानी कि एक्सीडेंट के चांसेस बढ़ जाएंगे। और बच्चों जब वो वेपर में कन्वर्ट होगा तो वो जो भी उसके कांटेक्ट में आएगा, चाहे वो ह्यूमन बींग्स हो या आपके एनिमल्स हो या फिर प्लांट्स हो, वो इजीली उनके बॉडी के अंदर चला जाएगा और बॉडी के अंदर जाके क्या करेगा, हेल्थ इश्यूज करेगा, प्रॉब्लम्स करेगा। तो जो हमारे ग्रीन सॉल्वेंट है उनके अंदर हेलोजन नहीं होना चाहिए, वो वेपर में कम से कम कन्वर्ट होने चाहिए, नॉन टॉक्सिक होने चाहिए और आग भी पकड़ने वाले नहीं होने चाहिए, यानी they should be least और नॉन वोलेटाइल। जो green solvents की ये खास प्रॉपर्टी होती है। अभी आपको ऊपर बताया था कि जो organic solvents हैं वो वोलेटाइल होते हैं, इसीलिए वो इजीली यूज की जाते हैं और उनका वोलेटाइल नेचर ही जो है वो एक्सीडेंट कराता है, चाहे वो आपका एक्सप्लोजन हो या फिर आपके हेल्थ इश्यूज हो। तो ग्रीन सॉल्वेंट अगर आप यूज कर रहे हैं तो वो लेस या लीस्ट वोलेटाइल होना चाहिए, यानी अगर उसको आप खुला छोड़ दें तो वेपर में कन्वर्ट नहीं होना चाहिए, वो उड़ना नहीं चाहिए। क्लियर है? जैसे आप बेंजीन या फिर आप लोग यूज करते हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड या क्लोरोफॉर्म, तो वो इजीली वेपर में कन्वर्ट हो जाते हैं क्योंकि वो वोलेटाइल इन नेचर होते हैं। तो ग्रीन सॉल्वेंट नॉन वोलेटाइल होना चाहिए। लेस सोलेबिलिटी और इनसोलेबिलिटी इन वाटर। आपका जो ग्रीन सॉल्वेंट है वो पानी के अंदर अगर नहीं घुलता है तो बहुत ही अच्छा है, या फिर अगर वो घुलता है तो उसको कम से कम घुलना चाहिए। जब वो कम से कम घुलेगा तो वो इजीली रिकवर हो पाएगा, यानी रिएक्शन पूरा हो गया, आपको फिर से उसको वापस रिकवर कर सकते हैं, वापस उसको दूसरे रिएक्शन के लिए निकाल सकते हैं, यूज कर सकते हैं। और ये तभी पॉसिबल होगा जब आपका सॉल्वेंट वाटर के अंदर या तो ना घुले या फिर कम से कम घुले। अगर ज्यादा घुलेगा तो आप उसकी रिकवरी नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा ये बात। फिफ्थ है लो कॉस्ट एंड अवेलेबिलिटी। बच्चों जो आपका सॉल्वेंट है वो सस्ता होना चाहिए। मान लीजिए आपका ग्रीन सॉल्वेंट है, उसकी कॉस्ट जो है वो बहुत ज्यादा पड़ रही है, तो जो आपका प्रोडक्ट बनेगा वो महंगा हो जाएगा और महंगे प्रोडक्ट मार्केट में नहीं बिकते हैं, लोग उनको नहीं खरीदते हैं। इंडस्ट्री और सोसाइटी को फायदा तभी होता है जब चीजें सस्ती बनती हैं और सस्ती बिकती हैं। आप समझ रहे हैं? तो वो तभी पॉसिबल है जब आप ग्रीन सॉल्वेंट की कीमत कम से कम हो और वो इजीली मिल पाए। मालूम पड़ा सस्ता तो है लेकिन उसको मंगाने में महीनों लग जाते हैं, तो बताइए कोई इंडस्ट्री वाला या कोई फिर साइंटिस्ट क्या महीनों इंतजार करेगा? नहीं, वो इजीली मिलना भी चाहिए और सस्ता भी होना चाहिए। तो बच्चों ये पांच फीचर हैं, पांच क्वालिटी हैं, पांच हमारी कंडीशन है जो हर एक ग्रीन सॉल्वेंट में होनी चाहिए। और अगर किसी ग्रीन सॉल्वेंट के अंदर ये पांचों प्रॉपर्टी पूरी हो जाती है, पांचों कंडीशन पूरी हो जाती है, तो वो ग्रीन सॉल्वेंट हमारी Green Chemistry के सारे प्रिंसिपल को पूरा करने में हेल्पिंग हो जाता है। क्लियर है आपको? तो आज हमने जाना कि हमारे डिफरेंट केमिकल इंडस्ट्री के अंदर कौन कौन से solvent, organic solvent, volatile solvents, halogenated solvents use किए जाते हैं, उनसे क्या हमारे प्रॉब्लम्स हैं। Green Chemistry के बारह प्रिंसिपल को पूरा नहीं किया जा सकता है, उनको अगर पूरा करना है तो आपको ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का यूज कम करना चाहिए या फिर आपको उनको रिप्लेस कर देना चाहिए ग्रीन सॉल्वेंट से। हमने जाना green solvents क्या होते हैं, उनके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, उनको कहां से और कैसे बनाया जा सकता है। फिर हमने जाना उन फीचर्स और उन प्रॉपर्टी का जिनका किसी भी ग्रीन सॉल्वेंट में होना मस्ट है, नहीं तो Green Chemistry में कष्ट है। क्लियर है? तो ये पांच फीचर हमने जाना। होपफुली आज आपको क्लियर हुआ होगा।